यूपी के मेरठ में गैर समुदाय का एक शख्स हिंदू आस्था के नाम पर ढोंग रचकर लोगों को ठग रहा है। वो खुद को मुस्लिम जोगी बता रहा था। भगवान शिव की सवारी Nandi यानी बैल को लेकर वो हिंदू इलाकों में घर घर जाकर भीख मांगता हुआ पकड़ा गया है। मुस्लिम जोगी के पकड़ में आने के बाद हिंदूवादी नेता वहां पहुंच गए। उन्होंने आरोप लगाया है कि ऐसे लोग झूठा स्वांग रचकर रेकी करते हैं। इस मुस्लिम जोगी के पास से उसके दो नामों naushad और भूरा के aadhar card, एक हिंदू महिला का फोटो और नींद की गोली मिली है। ये महिला को अपनी बहन बता रहा है। फिलहाल इस मामले पर पुलिस जांच की बात कहकर मीडिया से दूरी बनाए हुए है। मेरठ के थाना सिविल लाइन क्षेत्र स्थित सूरजकुंड में Nandi बैल के साथ घूम रहे इस शख्स का नाम naushad है। स्थानीय लोगों को शक हुआ। उन्होंने पूछताछ करते हुए तलाशी ली तो पाया कि ये छलावेश में मुसलमान है जो हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचा रहा है। राज खुलते ही इसने हाथ जोड़कर छोड़ने की गुहार लगाई और बताया कई पीढ़ियों से उसके दादा पिता ये काम कर रहे हैं। घटना की जानकारी मिलते ही हिंदूवादी नेता सचिन सिरोही वहां पहुंचे और जोगी को पकड़कर पुलिस को सौंप दिया। मुस्लिम जोगी को पकड़ने वालों का आरोप है कि ये नशे की दवाएं लेता है। वहीं हिंदू नेता सचिन सिरोही ने आरोप लगाते हुए कहा कि ऐसे लोग रेकी कर घटना को अंजाम देते हैं। पकड़ा गया मुस्लिम जोगी सफाई दे रहा था कि वो केवल भिक्षा मांगने भर के लिए इस इलाके में आता था, पर वो अब इस काम को नहीं करेगा। उसने बताया कि उसके बीमार पिता भीख मांगते हैं, लेकिन Nandi को लेकर वो बीमार होने के कारण नहीं आ पाए और आज सावन का पहला सोमवार होने के चलते वो भिक्षा लेने आया हुआ है। इस पूरी घटना पर आपका क्या सोचना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और बने रहें IndiaTV Crime Alert के साथ।